Hello guys, 100 word per minute editorial dictation start होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। हरियाणा में पिछले दो सालों से भर्ती प्रक्रिया बंद ही समझी जानी चाहिए। हरियाणा सरकार ने कोरोना बंदी से पहले जो भर्ती विज्ञापन जारी किए थे, उन पर अब तक कोई काम नहीं किया है। नई भर्ती की बात तो दूर की बात है। यही नहीं, मार्च 2020 में राज्य भर के आईटीआई संस्थानों यानी राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में अनुदेशकों के पदों के लिए जारी किए गए परिणाम के बाद दस्तावेजों की जांच को अदालत के स्थगन के नाम पर लटका दिया है। मालूम हो कि साल 2010 में हरियाणा सरकार ने पहली बार आईटीआई में अनुदेशकों के पदों के लिए आवेदन मांगे थे। इसके बाद सात बार ये पद विज्ञापित किए जाते रहे। आखिरकार 2019 में राज्य के लाखों बीटेक युवाओं ने परीक्षा दी। हर श्रेणी की अलग अलग परीक्षा लगभग एक माह चली। आंदोलन कर परीक्षा परिणाम जारी करवाया गया। पाँच बार दस्तावेज जांच का काम टला और यह अभी तक जारी है। आखिर सरकार अदालत की आड़ लेकर भर्ती क्यों नहीं करना चाहती? क्या यह अंदर खाते भ्रष्टाचार की दस्तक तो नहीं है? मगर ऐसा नहीं तो फिर क्यों सरकार भर्ती नहीं कर रही है? क्यों ठेके पर कर्मचारी रखे जा रहे हैं? सरकार के इस रवैये के कारण हरियाणा के बीटेक एवं एमटेक पास हजारों नौजवान तनाव में हैं। पैरा काबुल हवाई अड्डे पर आतंकी हमले की जिम्मेदारी आईएसआईएस खुरासान संगठन ने ली है। इसके बाद बदले में अमेरिकी सेना ने 24 घंटे के भीतर ही आईएस के ठिकानों पर ड्रोन हमले कर डाले। जाहिर है अब लड़ाई की शुरुआत हो चुकी है। अफगानिस्तान नए तरह के युद्ध में फंसने जा रहा है। फिलहाल आईएस के हमलों के बाद तालिबान के बड़े नेताओं ने इस आतंकी संगठन से दूरी बनानी शुरू कर दी है। अब उनको भी आतंकवादी गतिविधियों से सबक लेने की ज़रूरत है। अमेरिका की सुरक्षा एजेंसियों ने चेतावनी दी है कि काबुल में अभी और आतंकवादी हमले हो सकते हैं। यदि काबुल में और हमले होते हैं तो नया संकट खड़ा हो जाएगा। वैसे काबुल हवाई अड्डे पर हमले में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई का हाथ होने की भी आशंका है। अब बड़ा खतरा यह है कि आईएस आतंकवादियों के निशाने पर अमेरिका, ब्रिटेन और भारत जैसे देश हैं। यदि अमेरिका लगातार आतंकवादियों पर हमले कर उन्हें खत्म करने का अभियान जारी रखता है तो आतंकवादी गुट भी चुप बैठने वाले नहीं हैं। उनके सीधे निशाने पर अफगानिस्तान में मौजूद अमेरिकी सैनिक होंगे। वैसे भी हिंसा की प्रतिहिंसा सदैव खतरनाक होती है। इससे साफ है कि अफगानिस्तान में एक बड़ी लड़ाई का खतरा खड़ा हो गया है। ऐसी हिंसा ही दुनिया को बड़े युद्ध में झोंकती है। पैरा अफगानिस्तान के हर दिन बदलते घटनाक्रम को देखते हुए भारत देखो और इंतजार करो की नीति पर चल रहा है। इस कारण वह तालिबान पर अभी खुलकर नहीं बोल रहा है। इस वक्त भारत की प्राथमिकता अपने नागरिकों को वहां से सुरक्षित निकालने की है। वैसे भी तालिबानी सरकार को मान्यता देने का मामला जल्दबाजी का विषय होगा। हाल में सर्वदलीय बैठक में भी विदेश मंत्री ने इस बात पर ही जोर दिया था और विपक्ष ने इस मुद्दे पर सरकार का समर्थन कर जो एकता दिखाई है वह निश्चित तौर पर सराहनीय है। भारत यदि आतंकवाद को जरा भी बर्दाश्त नहीं करने की नीति पर चलते हुए अगर तालिबान की सरकार को मान्यता नहीं देता है तो उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव वहां फंसे नागरिकों पर पड़ेगा। इस कारण भारत चुप है। वहीं तालिबान को लेकर विश्व के कई देशों द्वारा उनकी कूटनीति में बदलाव आया है, जहां कई देश अब तालिबान शासन को मान्यता देने के बारे में सोच रहे हैं। संभव है कि भारत का रुख भी कुछ वैसा ही बनने लगे, क्योंकि भारत का अफगानिस्तान में बड़ा निवेश है और कूटनीति यह भी कहती है कि कभी-कभी दुश्मन को भी दोस्त बनाना पड़ता है। हाल में तालिबान की ओर से भी भारत को लेकर जो बयान आए हैं, उनसे पहली नज़र में तो यही मतलब निकल रहा है कि तालिबान भारत के साथ फिलहाल कोई टकराव नहीं चाहता। पैरा। सड़कें देश की जीवन रेखाएं हैं। आज महानगरों से लेकर शहरों, कस्बों और गांवों तक की सड़कें, फुटपाथ, चौराहे और गलियां तक अवैध कब्जों और अतिक्रमण की बड़ी शिकार हैं। इससे देश का हर शहर जाम और हादसों का शिकार हो रखा है। इसमें न जाने कितना धन, ईंधन, समय, जान माल और ऊर्जा की भारी बर्बादी हो रही है। इसका प्रमुख कारण तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या और इसी गति से लापरवाह होता सरकारी तंत्र है। सरकारी ज़मीनों और पार्कों आदि का भी यही हाल है। एक अत्यंत बड़ी समस्या तेज़ी से बढ़ती अवैध कॉलोनियों की भी है, जो रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। कहीं भी नज़र डालें तो पूरा देश ही झुग्गियों में तब्दील होता नज़र आता है। इसलिए सर्वप्रथम तो सरकार को अब इस बड़े सुधार की तरफ तेज़ी से बढ़ने की ज़रूरत है, जिसमें जनसंख्या नियंत्रण के साथ इन सभी कॉलोनियों आदि की गलियों, सड़कों और फुटपाथों आदि पर विशेष कार्य युद्ध स्तर पर करना होगा और भविष्य में इन अवैध कॉलोनियों पर सख्त रोक लगानी होगी। आज अवैध कब्जे में कितनी सरकारी ज़मीन आ चुकी है, शायद सरकार को खुद को भी मालूम नहीं होगा। यदि सरकार अब भी इस पर कुछ ठोस और पारदर्शी कदम नहीं उठाती है तो हालात और भी अधिक विस्फोटक और ख़राब ही होंगे। पैरा। खेती किसानी करने वाले किसानों का जितना नाता वन, वृक्षों, जीव जंतु से होना चाहिए वह आज नहीं है, क्योंकि किसानों की कुल्हाड़ी ने हरे भरे वृक्षों को काटना शुरू कर दिया। हरियाली के कम होने की एक वजह यह भी है। हमारे पूर्वज भले ही पढ़े लिखे कम थे, मगर उनकी बुद्धि व वैज्ञानिक सोच हमें पढ़े लिखों से दो कदम आगे थी। उन्होंने पेड़ पौधों, वन्य जीवों को पूजने की रीति चलाकर अपने वैज्ञानिक सोच और प्रकृति से समन्वय का आदर्श उदाहरण पेश किया था। लेकिन हमने पूर्वजों के आदर्शों की हत्या करनी शुरू कर दी। पेड़ पौधों के कटने से पशु पक्षियों के बसेरे उजड़ गए। इससे प्राकृतिक संतुलन बिगड़ता जा रहा है। मौसम पर भी असर पड़ रहा है। अब हमें पूर्वजों की नसीहत को अमल में लाना होगा, तभी अच्छे मौसम की सौगात मिल पाएगी। हालांकि वनों को उजाड़ने में वन माफियाओं को भी माफ़ नहीं किया जा सकता है। स्टॉप।